अब question number 13 solve करते हैं let x is equal to this number और अब दोनों साइड का log ले रेंगे log x is equal to log 279.6 cube root है इसको power 1 over 3 लेख सकते हैं over 324.5 power 1 over 5 लेख सकते हैं अब log के property apply करते हैं तो log of उपर वाला number यानि 279.6 power 1 over 3 minus log 324.5 power 1 over 5 अगेन हम property apply करेंगे power में 1 over 3 है ये शुरू में आ जाएगा log 279.6 minus इसी तरह ये power 1 over 5 शुरू में आ जाएगा log of 324.5 तो यह आएगा 1 over 3 अब इसका हम log find करेंगे log 279.6 तो 2.4465 minus 1 over 5 log of 324.5 तो यह आएगा 2.5112 तो log x is equal to 2.4465 divided by 3 करेंगे तो यह आएगा 0.8155 minus 2.5112 को दिवाइ करेंगे 5 से तो यह आएगा 0.50224 अब मैनस करेंगे 0.8155 minus 0.50224 मैनस करने के बाद यह आ जाता है 0.31326 अब एंटी लॉग लेंगे तो एंटी लॉग लेने के बाद यह x रह जाएगा और इसके साथ हम एंटी लॉग लेंगे 0.31326 तो अब शेफ्ट का बटन प्रेस कर दें लॉग और यह आज अंसर आ जाएगा x is equal to 2.057 5.027 5.027 5.027 6.03 6.037 6. झाल झाल